नमस्कार, VKBNews के सुबह के प्राइम टाइम में आपका स्वागत है। अब रुक करते हैं आज के हेडलाइंस पर।
Nagpur में कर्ज के बोझ से परेशान खैरी के किसान ने की आत्महत्या। जिले में नहीं थम रहा किसानों की आत्महत्या का सत्र। एनसीपी प्रमुख शरद पवार ने साधा Nagpur के व्यापारियों से संवाद। NVCC द्वारा किया गया था आयोजन। और स्वाभिमानी शेतकरी ने संगठन ने शुरू किया अन्न त्याग आंदोलन। Nagpur के संविधान चौक पर विदर्भ भर से आए किसान डटे।
और अब खबरें विस्तार से।
इस वर्ष खरीफ की फसल के लिए कर्ज लेकर खेती करने पर भी खेत समाधानकारक उत्पादन नहीं मिलने और कर्ज के बोझ से परेशान किसान ने कीटनाशक जहरीली दवा का प्राशन कर आत्महत्या करने की घटना सामने आई। प्राप्त जानकारी के अनुसार Nagpur के कामठी तहसील अंतर्गत आने वाले खैरी ग्राम के किसान योगेश धनराज धांडे की खैरी गांव में खेती है। खेत में फसल लेने के लिए इस वर्ष उन्होंने कर्ज लिया था। पारिवारिक सूत्रों ने बताया कि इस वर्ष उनके खेत में फसल अच्छी नहीं हुई थी। ऐसे में फसल और कर्ज को लेकर योगेश इन दिनों काफी परेशान रहता था। इसके अलावा उनके पिता की कोरोना की वजह से दो माह पूर्व ही मौत होने से भी वह काफी मायूस सा रहने लगा था। सोमवार की रात को योगेश ने किसी कीटनाशक दवा का प्राशन करने से उसकी तबीयत बिगड़ने लगी। परिजनों ने तुरंत ही उनको कामठी रोड स्थित आशा अस्पताल में भर्ती कराया, जहां उपचार के दौरान मंगलवार की शाम करीब पाँच बजे उसकी मौत हो गई। मृतक गांव के सरपंच मोरेश्वर कापसे के भतीजे बताए जा रहे हैं। घटना की जानकारी मिलते ही कामठी के जूना पुलिस थाने के कर्मचारियों ने अस्पताल पहुंचकर पंचनामा किया और आकस्मिक मृत्यु का मामला दर्ज कर जांच आरंभ कर दी। नाग विदर्भ चेंबर ऑफ कॉमर्स द्वारा बुधवार को Nagpur के सेंटर पॉइंट होटल में NVCC द्वारा व्यापारी उद्योजक संवाद का आयोजन किया गया था। इस कार्यक्रम के दौरान एनसीपी प्रमुख शरद पवार की खास मौजूदगी रही। इस दौरान शरद पवार ने उपस्थित व्यापारियों का स्वागत करते हुए उनका मार्गदर्शन किया।
महाराष्ट्र के डेवलपमेंट में ये हमेशा ज़्यादा रही है। और एक बात ये भी सही है कि जब तक इकोनॉमिक डेवलपमेंट नहीं होगा तो न सरकार के पास रेवेन्यू आएगा, न हम किसी की गरीबी दूर कर पाएंगे, न किसी की बेरोजगारी को हम दूर कर पाएंगे और न हमारे समस्त राज्य के या परिसर का विकास कर पाएंगे। तो इकोनॉमिक एक्टिविटी तो एक बैरोमीटर होता है। अभी हम एयरपोर्ट से पवार साहब के साथ आए, जैसे ही होटल में पहुंचे रेडिसन, तो पवार साहब ने, वो उनके मैनेजर आए गुलदस्ता देकर, तो पवार साहब ने क्या पूछा, आपकी ऑक्यूपेंसी कितनी है? तो उन्होंने बोला सत्तर परसेंट। तो पवार साहब ने फिर मेरे सामने देखा, बोले चलो बड़ा है थोड़ा, शुरू तरी झाला। तो इसका मतलब उनके मन में जो सोच है, जो दृष्टि है, वो इकोनॉमिक डेवलपमेंट और इकोनॉमिक डेवलपमेंट के माध्यम से आज अगर हम कहीं भी हम जाते हैं, हम भी चुनाव लड़ते हैं। अभी हमारे भाई साहब ने बेल की बात की या कोई और प्रोजेक्ट की बात की, तो हम भी चाहते हैं हम अपने अपने इलाकों में इले-, हम प्रोजेक्ट्स लाए, क्योंकि उस उद्योग के साथ पहले तो रोज़गार मिलता है, रोज़गार के अलावा उस परिसर में आर्थिक विकास होता है, छोटी-मोटी दुकानें शुरू होती है, होटलें शुरू होती है, किसी का ट्रांसपोर्ट का काम बढ़ता है, किसी की रेस्टोरेंट का काम बढ़ता है। तो एक उद्योग या एक व्यवसाय के साथ अनेक लोगों का उसमें बड़ा फायदा होता है। ये बात पवार साहब को मुझे समझाने की है, आपको समझाने की ज़रूरत नहीं है, वो इसमें पीएचडी है।
सोयाबीन और कपास किसानों के साथ सरकार द्वारा किए जा रहे अन्याय के खिलाफ स्वाभिमानी शेतकरी संगठन ने बुधवार से Nagpur के संविधान चौक पर अन्न त्याग आंदोलन शुरू किया। यह आंदोलन तब तक जारी रहेगा जब तक केंद्र सरकार द्वारा मांगे मान्य नहीं की जाती। आंदोलन के समर्थन में गुरुवार से ग्रामीण भागों में विविध आयोजन किए जाएंगे। स्वाभिमानी संगठन के नेता रविकांत तुपकर ने बताया कि केंद्र सरकार ने उस वक्त सोयाबीन पेंट की आयात को अनुमति दी जब किसानों को दस हजार रुपये का भाव मिल रहा है। साथ ही कपास किसानों के लिए मुश्किल खड़ी कर दी है। दरअसल केंद्र सरकार पोल्ट्री और दक्षिण भारत की कपड़ा लॉबी के दबाव में ये कृत्य कर रही है। सरकार ने खाद्य तेल पर आयात शुल्क कम किया गया, इतना ही नहीं संग्रहण सीमा भी तय कर दी गई। इस वजह से बाजार में सोयाबीन की कीमत हो गई। धान की भी यही स्थिति है। संगठन की ओर से केंद्र सरकार द्वारा बाजार में हस्तक्षेप कर सोयाबीन की दर आठ हजार रुपये, कपास की दर बारह हजार रुपये से कम नहीं होने तथा धान को एक हजार रुपये बोनस घोषित करने की मांग की गई है। राज्य सरकार ने भी किसानों को उनके हालात पर छोड़ दिया है। तमाम तरह के संकटों की वजह से किसान आत्महत्या करने को मजबूर है। आंदोलन के समर्थनार्थ अठारह नवंबर को गांवों में प्रभात फेरी, उन्नीस को चक्का जाम और बीस नवंबर को गांव स्तर पर सभी व्यवहार बंद रखने का निर्णय लिया गया है।
आज सकाळपासून संविधान चौकात आम्ही आठ वाजेपासून अन्नत्याग सत्याग्रह मी स्वतः चालू केलेला आहे. सोयाबीन कापूस उत्पादक शेतकरी सध्या आत्महत्येच्या उंबरठ्यावर उभा आहे. अकरा हजाराची सोयाबीन चार हजारावर आलेली आहे आणि अतिवृष्टीमुळे मोठ्या प्रमाणात आमचं सो सोयाबीन कापसाचं धानाचं नुकसान झालेलं आहे. सोयाबीनचे भाव आठ हजार स्थिर करा खुल्या बाजारात, बारा हजार रुपये क्विंटलच्या खाली कापूस येऊ देऊ नका आणि धानाला प्रति क्विंटल, अ, हजार रुपये बोनस द्या, अशा पद्धतीची मागणी आम्ही करतो आहे. कारण यावर्षी उत्पादन खर्च पंचवीस हजार रुपये एका एकराचा आहे सोयाबीनचा आणि आम्हाला उत्पन्न होतं आहे सोळा हजार रुपयाचं, चार क्विंटल होतं आहे, म्हणजे लावले पंचवीस आणि आणतोय सोळा, आम्ही एकराला नऊ हजारांना लॉसमध्ये आहे. अशा परिस्थितीमध्ये डी ओ सी आयात केली आपल्या देशामध्ये कारण नसताना. पामतेल खाद्यतेलावरचं आयात शुल्क कमी केलं, स्टॉक लिमिट लावली तेलबिया आणि खाद्यतेलाला आणि पाच टक्के जी एस टी लावला सोयाबीनला, त्याच्यामुळे सोयाबीनचे रेट पडलेले आहेत. ते रेट स्थिर करा. दुसऱ्या बाजूला नुकसान भरपाई आम्हाला मिळाली नाही, राज्यानं तोकडी दिली ती पूर्णपणे अजूनही मिळालेली नाही, केंद्रानं तर गुजरातला दिली पण आम्हाला महाराष्ट्राला काही दिली नाही. <clears throat> आणि पीक विमा कंपन्यांनी आम्हाला फसवलेलं आहे, त्यांच्यावर कारवाई करा, त्यांना ब्लॅकलिस्टेड करा आणि पीक विमा आम्हाला शंभर टक्के मिळवून द्या. रब्बी हंगामात आमचे शेतकऱ्यांचे वीज कनेक्शन कापू नका, या मागण्यांसाठी हा सत्याग्रह सुरू आहे. कोणत्याही परिस्थितीमध्ये मी अन्नाचा कणसुद्धा खाणार नाही जोपर्यंत सोयाबीन, कापूस आणि धान उत्पादकांना न्याय मिळणार नाही, ही आमची भूमिका ठरलेली आहे. उद्या अठरा तारखेपासून संपूर्ण विदर्भ मराठवाड्यातला शेतकरी तुम्हाला रस्त्यावर दिसेल.
एक और जहां पुलिस विभाग द्वारा तमाम तरह की सख्ती बरती जा रही है, वहीं दूसरी ओर दुष्कर्म की घटनाएं कम नहीं हो रही है। इस तरह की घटनाएं न केवल समाज पर कालिख की तरह बनती जा रही है, बल्कि अन्य लोगों में भय का माहौल भी बना रही है। इस बीच Nagpur शहर के अलग-अलग हिस्सों में दुष्कर्म के तीन मामले सामने आए। पुलिस ने आरोपियों को गिरफ्तार कर मामले की जांच शुरू कर दी है। पहली घटना कलमना थाना क्षेत्र में सामने आई। यहाँ पड़ोसी ने पंद्रह वर्षीय किशोरी को हवस का शिकार बनाया। उसके गर्भवती होने पर घटना सामने आई और पुलिस से शिकायत की गई। पुलिस ने किशोरी की शिकायत पर आरोपी मनीष पराते के खिलाफ मामला दर्ज कर गिरफ्तार कर लिया। पीड़िता नौवीं कक्षा की छात्रा है। दुष्कर्म की दूसरी घटना सक्करदरा थाना क्षेत्र में हुई। परिचित युवक ने किशोरी को घर पर अकेला देख हवस का शिकार बनाया। पुलिस ने परिजनों की शिकायत पर निखिल आतराम के खिलाफ मामला दर्ज किया। चौदह वर्षीय पीड़िता भी नौवीं कक्षा में पढ़ती है। वहीं गणेशपेठ पुलिस ने एक महिला की शिकायत पर छत्तीसगढ़ के रायपुर में रहने वाले युवक के खिलाफ मामला दर्ज किया है। आरोपी साहिल हुसैन बताया गया। तैंतीस वर्षीय पीड़िता गणेशपेठ थाना क्षेत्र में रहती है। मई 2015 में पीड़िता की सोशल मीडिया के जरिए साहिल से दोस्ती हुई। दोनों के बीच चैटिंग होने लगी। इसी दौरान साहिल ने प्यार का इजहार किया और शादी का प्रस्ताव रखा। पीड़िता भी विवाह करना चाहती थी। साहिल उससे मिलने के लिए Nagpur आता था। उसे होटल और लॉज में ले जाकर दुष्कर्म करता रहा। विवाह के बारे में पूछने पर अलग-अलग कारण बताकर टाल मटोल करता था। पीड़िता की उम्र बढ़ती जा रही थी। उसने साहिल पर विवाह के लिए दबाव डाला, वह साफ मुकर गया।
वक्त हो चला है एक ब्रेक का, मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद।
बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है।
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए।
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel Aviation Academy, one degree, three job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree और diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, 365 Gandhinagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.
Break के बाद आपका स्वागत है।
चंद्रपुर वन विभाग के दक्षता विभाग को जानकारी मिली थी कि बाघ के खाल की तस्करी हो रही है। वन विभाग की टीम ने आरोपियों को पकड़ने की योजना की और एक मोटरसाइकिल सवार को पकड़ा। उससे पूछताछ करने पर और पांच आरोपियों का पता चला। बताया गया कि अहेरी मार्ग से चंद्रपुर की दिशा में मृत बाघ के अवयव लाए जाने की गुप्त जानकारी वन विभाग के दक्षता पथक को मिली थी। इसके तहत दक्षता पथक ने गोंडपिपरी स्थित नए बस स्टैंड के सामने अपनी फील्डिंग लगाई। शाम को मोटरसाइकिल पर दो व्यक्ति संदिग्ध अवस्था में दिखाई दिए। पथक द्वारा जांच करने पर एक व्यक्ति के पेट में बाघ की खाल मिली। इसके बाद अन्य दो आरोपियों को पकड़कर उससे पूछताछ की गई। इसमें वन विभाग को सफलता मिली। तीन और आरोपियों का भी पता चल गया। ये आरोपी गढ़चिरौली जिले के अहेरी भामरागढ़ परिसर के रहने वाले हैं। घटना की जानकारी मिलते ही उपवन संरक्षक अरविंद मुंडे ने रात में ही गोंडपिपरी के वन विभाग कार्यालय में सख्ती से पूछताछ की। जांच के दौरान और कुछ नाम सामने आने की उम्मीद की जा रही है। ये कार्रवाई में दक्षता पथक ने वन परिक्षेत्र अधिकारी फणींद्र गादेवार के मार्गदर्शन में की गई। बताया जाता है कि गढ़चिरौली जिले के अहेरी भामरागढ़ परिसर में बाघ की खाल सहित अन्य अवयवों की तस्करी करने वाले रैकेट सक्रिय है। महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष नाना पटोले ने कहा कि केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार पिछले सात वर्षों से पेट्रोल, डीजल व गैस के दर बढ़ाकर जनता की लूट कर रही है। सतत कीमतें बढ़ाकर सरकार अपनी तिजोरी भर रही है। लोकसभा व विधानसभा उपचुनाव में भाजपा को मिली करारी हार के बाद केंद्र सरकार ने तीन नवंबर को केंद्रीय उत्पादन शुल्क में कटौती कर पेट्रोल पर पाँच रुपये व डीजल पर दस रुपये कम किए। वहीं दूसरी ओर सेस लगाकर जनता को लूटने का सिलसिला जारी है। मुंबई के गांधी भवन में आयोजित पत्रकार परिषद में नाना पटोले ने कहा कि वर्तमान में देश में पेट्रोल पर सत्ताईस दशमलव नब्बे रुपये व डीजल पर इक्कीस दशमलव अस्सी रुपये केंद्रीय उत्पादन शुल्क लिया जा रहा है। नियमानुसार राज्य सरकार को पेट्रोल पर ग्यारह दशमलव सोलह रुपये व डीजल पर आठ दशमलव बहत्तर रुपये मिलना आवश्यक है। दो हज़ार बीस इक्कीस में राज्य सरकार को पेट्रोल पर प्रति लीटर तेरह दशमलव सोलह रुपये देने की बजाय केवल छप्पन पैसे दिए गए थे। वहीं डीजल पर बारह दशमलव बहत्तर रुपये की बजाय केवल बहत्तर पैसे दिए गए। केंद्र सरकार ने अठारह रुपये रस्ते विकास सेस व चार रुपये कृषि सेस लगा दिया। सेस का हिस्सा राज्य को नहीं मिलता। इस वजह से उत्पादन शुल्क कटौती करने से राज्य को मिलने वाला हिस्सा और कम हो गया है। सेस के माध्यम से केंद्र सरकार सामान्य जनता और राज्य सरकार का आर्थिक शोषण कर रही है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की दर कम होने के बाद भी देश में पेट्रोल एक सौ रुपए और डीजल सौ रुपये प्रति लीटर दर से मिल रहा है। ये एक तरह से जनता की लूट ही है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कम कीमत होने से पेट्रोल साठ रुपये लीटर होना चाहिए, लेकिन केंद्र सरकार दर कम न कर जनता को आर्थिक संकट में डाल रही है। भाजपा मांग कर रही है कि केंद्र की तरह ही राज्य सरकार भी कर में कटौती करे, लेकिन ये केवल केंद्र द्वारा फैलाए गए आंकड़ों का भ्रमजाल है। पंजाब, राजस्थान में वहां की कांग्रेस सरकार ने पेट्रोल डीजल पर कर कम किया है, उसी तरह महाराष्ट्र सरकार ने भी किया है। कोरोना से मिली राहत के बाद अब सब कुछ धीरे धीरे शुरू हो रहा है। इस बीच पैसेंजर ट्रेनें शुरू करने की मांग पिछले कई दिनों से की जा रही थी। आखिरकार अब एक एक कर पैसेंजर ट्रेनें भी शुरू होने जा रही है। मध्य रेलवे के Nagpur मंडल Nagpur और आमला के बीच पैसेंजर ट्रेन सेवा गुरुवार से बहाल हो जाएगी। ट्रेन सेवा शुरू होने से यात्रियों ने भी राहत की सांस ली है। नौकरी पेशा से लेकर अन्य कामकाजी लोगों के लिए ट्रेन शुरू होने से राहत मिलेगी। कोरोना की वजह से अब भी कुछ रूट पर पैसेंजर ट्रेनें बंद हैं, लेकिन मध्य रेलवे Nagpur से आमला के बीच की ट्रेन शुरू कर यात्रियों को राहत प्रदान की गई है। इस ट्रेन से हर सैकड़ों यात्री प्रवास करते हैं। Nagpur आने के लिए ये पैसेंजर बेहद उपयुक्त है। एक्सप्रेस ट्रेन की तुलना में टिकट कम होने से अधिकाधिक लोग यात्रा करते हैं। अब Nagpur से हर दिन पैसेंजर ट्रेन शाम सात बजे रवाना होगी और रात दस बज के दस मिनट पर आमला पहुंचेगी। फिलहाल कोविड की स्थिति को देखते हुए दोनों डोज लेने वाले यात्रियों को ही टिकट मिलेगी। एक अन्य जरूरी शर्त के तहत Nagpur और आमला के बीच पैसेंजर ट्रेन में सिर्फ वही यात्री सफर कर पाएंगे जिन्होंने कोरोना वैक्सीन के दोनों डोज लिए हैं। उल्लेखनीय है कि कभी आईसीएफ कोच के साथ चलने वाली Nagpur आमला Nagpur पैसेंजर अब नए कलेवर में दिखेगी। अब इस पैसेंजर को मेमू कोचेस के साथ चलाया जाएगा। वर्तमान में मंडल में शुरू की गई सभी पैसेंजर ट्रेनें मेमू के तौर पर ही चलाई जा रही हैं। इसके दोनों और इंजन होने से शटिंग की जरूरत नहीं पड़ती। इससे रेलवे को काफी ऊर्जा और समय की बचत होती है। अज्ञात कारण से एक युवती ने अपने ही घर में फांसी लगाकर आत्महत्या करने की घटना सावनेर के काकड़े लेआउट में सामने आई। युवती की हाल ही में शादी तय हुई थी, लेकिन किसी कारणवश टूट गई है। इसी वजह से वह तनाव में थी। पुलिस मामले की जांच कर रही है। प्राप्त जानकारी के अनुसार मयूरी लक्ष्मण लांजेवार सावनेर के प्रभाग क्रमांक आठ काकड़े लेआउट की रहने वाली थी। घटना के समय मयूरी की मां पड़ोस में गई हुई थी। मयूरी घर में अकेली ही थी। शाम करीब पाँच बजे के आसपास मयूरी की मां घर पर आई तो उसे मयूरी छत से लटकी हुई दिखाई दी। उसने शोर मचाना शुरू किया, जिससे आस पड़ोस के लोग इकट्ठा हो गए। इस बीच घटना की जानकारी सावनेर पुलिस को दी गई। सूचना मिलते ही पुलिस ने घटनास्थल पर पहुंचकर शव को नीचे उतारा और पंचनामा कर शव को पोस्टमार्टम हेतु प्राथमिक स्वास्थ्य प्रशिक्षण केंद्र सावनेर भेजा गया। मयूरी के पिता वेकोली सावनेर में कार्यरत होकर बड़ा भाई Nagpur में अभियंता होने की जानकारी है। मयूरी की हाल ही में शादी भी तय हुई थी, जो किसी कारण से टूट गई थी। शायद इसी से आहत होकर उसने ये आत्मघाती कदम उठाया होगा, ऐसी परिसर में चर्चा है। इस मामले में सावनेर पुलिस ने आकस्मिक मृत्यु का मामला दर्ज कर मामले की जांच पुलिस निरीक्षक मारुति मुलुक के मार्गदर्शन में एपीआई शिवाजी नागवे कर रहे हैं। मृत युवती का शव पोस्टमार्टम के लिए Nagpur मेडिकल कॉलेज भेजे जाने पर मृतका के परिजनों ने विरोध करने पर प्राथमिक स्वास्थ्य प्रशिक्षण केंद्र में कुछ देर के लिए तनाव की स्थिति निर्माण हो गई थी।
पारशिवनी तहसील के नवेगांव खैरी परिसर में नागरिक बंदरों के आतंक और धमाल चौकड़ी से परेशान हो गए हैं। पेंच प्रकल्प में तो इन दिनों बंदरों का आतंक काफी बढ़ गया है। ऐसे में इन्होंने अपना मोर्चा गांव की ओर बढ़ाने से ग्रामीण लोगों में दहशत का वातावरण बना हुआ है। परिसर के नागरिकों द्वारा आपको इन बंदरों का बंदोबस्त करे ऐसी मांग भी की जा रही है। सन उन्नीस सौ सतासी में Nagpur के भरतनगर व तेलंगखेड़ी परिसर में नागरिकों को हैरान और परेशान करने वाले सत्रह लाल मुंह वाले बंदरों को पकड़ने में मनपा को काफी मशक्कत करनी पड़ी थी। इन लाल मुंह वाले बंदरों को पारशिवनी तहसील के कोलितमारा, बनेरा, नरहर इस अति दुर्गम क्षेत्र के जंगलों में छोड़ा गया था, लेकिन इन लाल मुंह के बंदरों को जंगल में रहना गवारा नहीं था। उन्होंने गांव का रास्ता पकड़ा, पेंच कुकड़ा, बनेरा, ढवलापुर के कवेलों के घरों में रहने वाले लोगों का जीना हराम कर दिया। इन गांवों में रहने वाले अधिकांश लोग आदिवासी हैं। इनको इन बंदरों से होने वाले परेशानी असहनीय होने लगी। लाठी का एक आधार लेकर इन बंदरों को दूसरे गांव की ओर खदेड़ दिया गया। इसके बाद इन लाल मुंह वाले बंदरों ने शीला देवी, सुवरधरा, चार गांव, कुवारा, भीवसेन मार्ग होते हुए सबसे सुरक्षित स्थान पेंच प्रकल्प में अपना डेरा जमाया। पेंच सिंचाई विभाग के क्वार्टर्स और समीप के केंद्र सरकार के जवाहर नवोदय विद्यालय परिसर इन बंदरों को काफी पसंद आया। इस विद्यालय से मिलने वाले भोजन के कारण इन बंदरों की संख्या तेजी से बढ़ने लगी। चौंतीस वर्षों के बाद यह संख्या बढ़कर अब 700 से 800 के आसपास हो गई है। अब इन बंदरों के भी अलग-अलग गिरोह बन गए हैं। एक गिरोह पेंच प्रकल्प डैम परिसर में तो दूसरा जवाहर नवोदय विद्यालय क्षेत्रों को अपना मोहल्ला बना लिया गया है। इन दो गिरोहों की आपस में कभी नहीं बनती। दोनों गिरोहों में काफी दुश्मनी है। अपना अस्तित्व कायम रखने के लिए इनमें अक्सर युद्ध होते रहते हैं, या यूं कहो इनमें अक्सर गैंगवार होते रहते हैं। ऐसे में पेंच प्रकल्प में आने वाले पर्यटकों के दिलों में इन बंदरों को लेकर काफी दहशत निर्माण हो गई है। वहीं दूसरी ओर जवाहर नवोदय विद्यालय में पढ़ने वाले विद्यार्थियों में भी इन बंदरों को लेकर काफी दहशत बनी हुई है।
तो सुबह के प्राइम टाइम News में अभी इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।